Hello friends, how are you? I hope you all are good. Welcome back to my channel makeup tips Bhagyarana. आज मैं लेके आई हूँ under twenty rupees makeup challenge. I hope ये मेरा मेकअप आपको अच्छा लगे। मैंने कोशिश की है कि अंडर ट्वेंटी रुपीज़ में मेकअप को अच्छे से दूँ। तो सबसे पहले मैंने अपने फेस को मॉइस्चराइज़ किया है जॉय का फ्रूट क्रीम से। इसे अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लूँगी। Then foundation के लिए मेरे पास दो ऑप्शन थे, एक स्पिंज का सीसी क्रीम था and second is seven C's का फाउंडेशन। ये ट्वेंटी रुपीज़ में फाउंडेशन मिला है मुझे। एंड बेस्ट पार्ट इसमें ये है कि इसमें मुझे स्पेक्टुला भी मिला है जो मैं अपने प्रोडक्ट को अप्लाई भी कर सकती हूँ उसके ज़रिए। एंड यस, अब मैंने स्पिंज की क्रीम भी अप्लाई कर ली थी। एंड आपको लग रहा होगा मैंने काफ़ी ज़्यादा अप्लाई किया था, लेकिन बाद में ये निकल रहा था बहुत ज़्यादा ये फाउंडेशन। तो यस, मैंने फिर भी अपने हैंड्स की हेल्प से मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ एंड then blend किया है। ब्लेंड के लिए मैंने टाइम लिया था। ईयर, नेक मत भूलिए, ज़रूर अप्लाई कीजिए। अब मैं कंसीलर के लिए ले रही हूँ स्पिंज की BB cream and then yes, अपने अंडर आई एरिया पे इसे अप्लाई कर रही हूँ ताकि मेरा जो आई अंडर आई एरिया है वो हाईलाइट दिखाई दे। अब मैं ले रही हूँ अमूरा का स्किन केयर कॉम्पैक्ट पाउडर। ये ट्वेंटी रुपीज़ का कॉम्पैक्ट पाउडर था। तो जहाँ जहाँ मैंने अपने कंसीलर को, फाउंडेशन को लगाया है वहाँ वहाँ मैंने इसको सेट कर लिया है अच्छे से। एंड यस, ये भी ऐसा ही कॉम्पैक्ट था जो निकल रहा था। अब मैं अपने आई का मेकअप स्टार्ट करूँगी। आई के मेकअप के लिए मैंने लिया है रेड कलर का लिप लाइनर और ये मैं as a eye shadow apply कर रही हूँ। तो अपने आईलिड पे आउटर वी बनाते हुए अंदर की तरफ लेके आऊँगी एंड then ring finger की हेल्प से इसे ब्लेंड करूँगी। क्रीज लाइन के लिए ट्रांजिशन कलर मुझे ट्रांजिशन कलर मुझे नहीं मिला था तो मैंने ऐसे ही अप्लाई करने की कोशिश की, आई शेडो को अप्लाई किया है। Then मैं अपना आई का मेकअप बीच में छोड़ते हुए मैंने अपने आईब्रोज़ पे कूद पड़ी हूँ और मैं अपने आईब्रोज़ को फिल कर रही हूँ, बताइए आप। फिर मैंने अपने आईब्रोज़ को ब्राउन कलर की पेंसिल से फिल किया है एंड यस, ब्लैक कलर भी लूँगी एंड ब्राउन कलर दोनों शेड को लूँगी एंड then अपनी आईब्रोज़ को फिल करूँगी। जो भी आपका एक्सेस पाउडर है वो आप ब्रश की हेल्प से इसे हटा सकते हैं। आफ्टर then मैंने लिया है पिगमेंट। ये टेन रुपीज़ का पिगमेंट मिल जाता है, टेन ट्वेंटी रुपीज़ में आपको इजीली मार्केट में मिल जाता है। मैंने जो भी प्रोडक्ट लिया है सभी लोकल मार्केट में अवेलेबल है। और एक स्पॉन्ज की हेल्प से पहले तो मैंने सिल्वर कलर को अप्लाई किया था। आफ्टर then मैंने गोल्डन कलर के पिगमेंट को लिया है एंड then मैं अपने आईज़ पे अप्लाई करूँगी। ये ग्लिटर पाउडर है, बहुत ही बहुत ही छोटे छोटे इसके पार्टिकल्स होते हैं एज अ एकदम पाउडर की तरह। तो यस, मैं इसे अप्लाई करूँगी और बहुत ही ब्यूटीफुल शेड था। एज अ हाईलाइटर में इसे भी हाईलाइटिंग करने के लिए भी मैं इसे यूज़ करूँगी। एंड दोनों आई शेड को मिक्स करने के लिए मैं फिंगर की हेल्प से इसे ब्लेंड करूँगी ताकि मेरा आई का मेकअप ब्लेंडेबल लगे, अनब्लेंडेबल ना लगे। फिर मैं आईब्रो पे कूद पड़ी हूँ क्योंकि मेरा मुझे ऐसा लगा है कि मेरा आईब्रो का जो भी एक्सेस था वो नहीं हटाए, तो मैं आईब्रो ब्रश की हेल्प से इसे रिमूव कर रही हूँ। अब मैं आईलाइनर के लिए ले रही हूँ ट्वेंटी रुपीज़ का आईलाइनर एंड एक विंग बनाते हुए मैं अपने आईलाइनर आईलाइनर को ड्रॉ करूँगी। ये बहुत ही जेड ब्लैक आईलाइनर है।
अब मैं ट्वेंटी रुपीज़ का मस्कारा लूँगी एंड यस अपने मस्कारा को अप्लाई करूँगी। ये किसी काम का मस्कारा नहीं था बिल्कुल, मतलब आपका ये है कि आपने प्रोडक्ट परचेज़ किया है तो आपको अप्लाई तो करना है, लेकिन इसने कोई भी काम नहीं किया था। आप इसी की हेल्प से आप अपने आईब्रोज़ को भी कॉम कर सकते हैं। तो मैंने अपने मस्कारा लिया है। अब मैं ले रही हूँ काजल, ये हिमालय का काजल है, इजली मार्केट में अवेलेबल है। अब मैं अपने वाटर लाइन पे अप्लाई करूँगी का as a kajal, thick kajal draw करूँगी मैं। एंड then yes इसे अपनी फिंगर की हेल्प से ब्लेंड भी करूँगी अपने वाटर लाइन को। और अब मैं ले रही हूँ एक ब्राउन पेंसिल, उससे मैं फेस को कॉन्टोर करूँगी। तो मैंने cheek bone area, jaw line and nose को कॉन्टोर करूँगी ताकि मेरा फेस अच्छे से स्लिम दिखाई दे, मेरे फेस को एक अच्छा डेफिनेशन मिले, चबी चबी चिक्स ना लगे मेरे फेस। तो यस, ये जो स्पॉन्ज था ये इसी से निकला है कॉम्पैक्ट पाउडर से, पा, पाउडर से, तो मैं इससे ही ब्लेंड कर रही हूँ। बेस्ट पार्ट इसमें भी ये है कि इसमें एक बहुत ही गुड क्वालिटी का आपको मिरर मिल रहा है, तो उसी मिरर के हेल्प से मैं अपने मेकअप को देख रही हूँ एंड then कर रही हूँ। तो मैं इसको पूरे को अच्छे से ब्लेंड करूँगी। पेंसिल बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाती है, तो यस मैं इसे ब्लेंड करूँगी एंड then powder powder की हेल्प से इसे हल्का सा आ, मतलब सेट करूँगी। अब मैं आ, आई हूँ अपने आइज़ के इनर कॉर्नर को हाईलाइट करने के लिए। तो मैंने हाईलाइट कर लिया है अपने इनर कॉर्नर को गोल्डन एंड सिल्वर कलर के पाउडर से, आई शेडो जो पिगमेंट था ग्लिटर से उससे। अब मैंने अपने ब्रो बोन को भी कर लिया है। अब मैं अपने चिक्स को हाईलाइट करूँगी, सॉरी चिक्स को ब्लश करूँगी, चिक्स पर ब्लश अप्लाई करूँगी। तो इसके लिए मैंने लिपस्टिक लिया है, ए डी एस का लिपस्टिक है एंड then finger की हेल्प से ब्लेंड करूँगी। ये बहुत चिप चिप वाली लिपस्टिक थी तो मैंने पाउडर की हेल्प से इसे सेट कर लिया था। अंडर ट्वेंटी रुपीज़ में मुझे कोई ब्लश दिखाई नहीं दिया, तो मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर की हेल्प से भी इसे अप्लाई कर लिया था, सेट कर लिया था अपने ब्लश को थोड़ा थोड़ा। इसके बाद मैं हाईलाइट करूँगी अपने फेस को, तो उसके लिए मैंने लिया है वही दो पिगमेंट थे, उनसे मैं अपने फेस को हाईलाइट करूँगी। एंड then yes अब मैं लूँगी लिप लाइनर। लिप लाइनर ले लें, रेड कलर का लिप लाइनर लेना है एंड then अपने लिप्स पे अप्लाई करना है एंड मैं उसी से फिल करूँगी एंड then A D S की लिपस्टिक से उसे अच्छे से फिल कर लूँगी। तो ये था मेरा आज का लुक। होप फ्रेंड्स आपको मेरा ये लुक पसंद आए। अगर मेरे ये लुक पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये मैंने हेयर स्टाइल बनाने की कोशिश की थी जो कि मुझे ठीक लगी थी, बाकी आपको लगता है।